नमस्कार वेलकम टू एक सर्विशमेन इंडिया येटूब चैनल दोस्तो इफाइलिंग का समय आप आगया आपको अपना इंकाम टैक्स रेटान भरना होगा ऑनलाइन तो अब जैसे की जानते हैं कि इफाइलिंग का जो पोर्टल है इंकाम टैक्स का वो भी अभी अपग्रे इफाइलिंग 2.0 इस पे आप कैसे इफाइलिंग करेंगे वो तो आप कहीं से भी जान सकते हैं पर आज का इस वीडियो में आप ये देखेंगे कि इफाइलिंग पोर्टल 2.0 में आपका फुल पेंशन कैसे आपको एक्जम्शन मिले गई यानि कि आपका टोटल जितना पे सवरिटी पेंशन ये टोटल जितना पेंशन है टोटल एमाउंट को पूर आपको किसी तरह का एक पैसे का भी टैक्स जिने का जरूरत नहीं है एक पैसे का भी टैक्स भरने का जरूरत नहीं है यानि कि टोटल टैक्स का आपको चुट मिलेगा तो ये चुट आपको कैसे मि होता ही है ऐसे situation पे आप job e-filing कर रहे हैं तो आप कैसे e-filing करेंगे दोस्तों बहुत आसान सी बात है आप login कर लीजिए अपना e-filing portal में जस्ट आइसे ही जैसे कि आप देख सकते हैं आप जैसे login करेंगे मैं login कर रहा हूं अपना खुद का अपना pen card का number इस दाल दिए इंटर user id में आपको अपना pen number देना है उसके बाद continue में प्रेश करना है फिर आपने यहाँ पे आपका password देना है password देने के बाद आपने continue button प्रेश करना है जैसे आप continue button प्रेश करेंगे देखिए आपका एक welcome message आया जाएगा welcome to e-filing portal विकास टे ठीक है इसी तरह का आप जब करेंगे तो आपका भी एक message इसमें आएगा और इस screen में देखिए आपको क्या-क्या करना है ठीक है अच्छा तो सब पहले आपको अगर अपना profile अपडेट करना है तो आप कर लिजिए पर मैं सब्सक्राइब कर रहा हूं क्योंकि हमारा में मोटो है यह दिखाना कि आप कहां पे अपना टूटल जो pension exempt करने के लिए पेंशन टूटल पेंशन का tax exemption पाने के लिए आप कैसे फाइल करेंगे यह हमारा में मोटो है ठीक है तो हमने क्या करेंगे यहां पर देखिए फाइल नाउ यह फाइल नाउ बटन में हमने क्लिक करना है जैसे यहां पर क्लिक किया यहां पर क्या करना आपको देखिए 2021-2022 कारेंट यह वाई इसमें आपको क्लिक करना है और कंटीनू करना है बागी कुछ नहीं करना ठीक है इसमें आपको क्लिक करना है पर आपका सुविधा के लिए मैं स्टार्ट न्यू फाइलिंग इसमें क्लिक कर रहा हूं देखिए यहां पे इंडिविज्यल में क्लिक करना है और इंडिविज्यल क्लिक करने के बाद कंटीनू में प्रेश करना है जैसे कंटीनू प्रेश करेंगे तो यहां पर आई टीर फॉर्म आपको चूज करना है जो सलरीर परसन है पेंशनर है उनके लिए आई टीर वान है तो आई टीर वान में हम क्लिक करेंगे जैसे इत्यार वान में क्लिक किया फिर प्रोसीद इत्यार वान यहां पर क्लिक करना है जैसे यहां क्लिक किया तो देखिए लेट्स गेट स्टार्टेड यहां फिर क्लिक करना है ठीक है यहां जैसे जैसे देखिए क्लिक किया ठीक है तो आपका जो यह हैं फैक इपर्सेवला का रॉम dit 하면 है तो यहाँ पर कंतिनू कर दिजिये ठीक है अच्छा आप इसको कि कर दिजिए अब देखिए परस्नाल information अपका है यहां पर personal information अगर आपको update करना है तो यहां पर update कर सकते हैं ठीक है और update करने का बाद देखिए यहां पर personal information में क्लिक किया ठीक है क्लिक करने का बाद bank details प्रक्राइब सारे चीज फिर confirm करना है यहां पर देखिए are you opting for new tax अभी देखिए tax का जो slab है सब कुछ चेंज हुआ है तो आपने क्या करना है यहां पर option देना है आपने new permit आपका अगर home loan बगर रहा है तो आपका old में सही है ठीक है पुराणय में सही है तो हमने यहां पर new tax में no किया ठीक है और new करने के बाद फिर यह सारे चीज जो भी अपडेट करना है यह करने का बाद फिर confirm करना है confirm करने का बाद देखिए यहां पर gross total income आपने क्लिक करना यहां पर ठीक है gross total income में हम क्लिक करेंगे ओके gross total income में देखिए आप सी सब पूछा जाता है question ओके यह आपको अगर answer देना है तो आप दे सकते हैं या फिर skip the question कर सकते हैं यह करने के बाद आपने next column में जाना है loading हो रहा है okay अच्छा अब देखिए यहां पर आपका जो एडिट करना है आपका gross चला रही कितना कितना है आपका form 16 से देख करके आपने यह भरना है या फिर आपने जो calculation करके रखा है उस हिज़ाव से आपको यह column यह जो पेज है यह जो पेज है इसको आपने जह है complete करना है ओके और complete करने का बाद आपने क्या करना exempt income exempt यह है में जो चीज मैं आपको बता रहा था कि exempt income this information is only for reporting पर पास यही वो जगह है जहां पर आपको अपना disability pension को सू करना है ठीक है यह वो जाएगा है एक कहां पर आया आपने ध्यान से देखा होगा कि आपने जो स्टेफ्स एक का बाद एक जो स्टेफ्स भरते गए उसके बाद जहां पर gross total income gross income page में क्लिक किया और वहां पर नीचे यह देखी यह जो पेज है जहां पर verify your income source details इसका बिलकुल नीचे है आपका देखी exempt income ठीक है यहां पर क्या करना है if you have any exempt income please add it है यहां पर आपने add details में प्लास करना है ठीक है अब क्या करना है nature of exempt income यहां पर आपने क्लिक करना है जहां पर select लिखा हुआ है यहां पर जैसे आप क्लिक करेंगे देखिए बहुत सरे इसमें एक drop-down box में बहुत सरे आइटेम्स आएगा इसमें से आपके लिए कौन सा आइटेम है देखिए इसमें इह देखिए इसमें 1018 pension receipt by विनारा परम एक बार फिर से repeat कर रहा हूं ठीक है कि यह कहां से मुझे मिला लेखिए add exempt income यहां जाके select mail क्लिक करना क्लिक करते ही यह drop-down box का जाएगा इसको जैसे आप स्क्रॉल करेंगे तो 1018 का बाद लेखिए इसमें लगातार है इसमें देखिए 10B 10D 10 11 12 13 15 16 17 18 इसके बाद 18 का बाद देखिए 18 और 19 यह उपर 18 है 10 18 है नीचे 10 19 है इसका बीच में है defense medical disability pension आप देखे करना है इस पर क्लिक करना है फिर से देखिएगा यहां पर आपने क्लिक करना है जैसे आप क्लिक किया देखिए नीचे का amount वाला यह box है red हो गया इसका मतलब क्या है यहां पर आपने भरना ह है तो मान लिजिए आपको total 3,60,000 रुपया साल आना आपको total pension मिलता है यानि कि यह pension क्या है total pension मतलब आपका service element and disability element total bank account में PCDSE जितना पैसा आपका bank account में एक साल में आता है for the purpose of pension वो amount आपने यहां पर लिखना है जैसे आपने यह amount यहां पर लिख दिया उसके बाद क्या करना आपने बाहरे एक बार क्लिक करना है क्लिक करते ही यह red box हट जाएगा यह normal हो जाएगा फिर इसमें इसको add करना है देखिए add button में मैंने क्लिक कर दिया ओकी तो यहां पर चेक भी नहीं करना है कुछ भी नहीं करना है ठीक है defense medical disability pension total exempt income यह 3,60,60 पर आ गया अच्छा अब एक बात यहां कहना बहुत जरूरी है यह जो income है यह income आपका यहां पर नहीं होगा gross salary जो कलम है gross salary में आपका रियम्प्ल अगर आप रियम्प्लाइड है या जो भी है जहां आप कहीं भी काम कर रहे है जहां पर जितने salary मिलता है वहां का जो form 16 में जो शूप करता है वही amount यहां पर लिगना है ना कि आपका pension amount इसमें लिगना है आपका pension का amount इसमें नहीं जुरेगा ठीक है clear रहा सट देखिए इसमें जो gross salary है इस कलम में cable आपका present occupation का salary होगा इसमें pension amount नहीं होगा कोई भी pension disability pension and service element या service pension जो भी कहें आप वो amount इसमें नहीं जुरेगा gross salary कलम में नहीं जुरेगा ठीक है इसमें cable मतरा आपका present occupation का civil employment का जो salary है वो ही इसमें जुरेगा दूसरा income from house property यह तो आपका अगर है income from other source इसमें भी आपका कोई pension amount नहीं जुरेगा इसमें income from other source मतलब आपका अगर कोई fees deposit बगर है जहां से आपको interest मिल रहा है इस तरह का या फिर और भी कोई काम करते हैं आप और भी कोई किसी sources से आपका इंकाम आता है वो आप अपने यहां जुरना है इस कलम में पर इसमें आपका pension amount नहीं जुरन तो आपका income from salary column में लिखना है नहीं आपका income from house party में लिखना है नहीं आपका income from other sources में लिखना है इन तीनो कलम में नहीं लिखना है में केबल मात्रो एक कलम में लिगना है वो क्या है एक जेंपी इंकम में एन करना है बागी कहें भी इस बाइक़ें आहें करना अब आप जैसे प्रot reciproल करेंगे तो आपका सद्व जाएगा और उट्रेके Iya आपका जो इसको वो प्रोसेस को अपने कम्प्लीट करना है यह हम एक दूसरा वीडियो में बताएंगे कि टोटल जो आपका इफाइलिंग आई टीर का है वो कैसे कैसे भर रहा है पर यह आप जानते हैं इसलिए इसको दिखाने का अभी इतना अबसक्ता नहीं है फिर भी हम बाद में एक हो चुका होगा फिर भी आगर किसी तरह का कोई क्वेश्चन है तो आप हमें जरूर कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे ऐसे ही कोई इंपॉर्टेंट इंफर्मेशन को लेकर के नमस्कार जैहिंद जैभरत